Hello guys, MaliBhai Ki Class में आप लोग का welcome है। तो आज हम लोग देखने वाले हैं क्लास टेंथ का मैथ्स का जो अभी एग्ज़ाम होने वाले हैं, तो उसमें कौन से क्वेश्चन है जो बहुत ही इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, जिसको हम आप लोग करके जाओगे तो आपको एकदम अच्छे मार्क्स आएंगे। तो चलिए देखते हैं वो क्वेश्चन कौन-कौन से हैं। सो चैप्टर 1 में से हमारा जो रियल नंबर चैप्टर है उसमें से एग्जाम्पल नंबर आपको क्या करना है, 7 है, 9 है और 10 है। ये तीनों एग्जाम्पल को ज-, आपको कर लेना है। और एक्सरसाइज में आपको कौन सा क्वेश्चन करना है, एक्सरसाइज 1.2 का क्वेश्चन नंबर 4, 5, 6, 7, ये क्वेश्चन भी बहुत इंपॉर्टेंट है। और एक्सरसाइज 1.3 में क्वेश्चन नंबर 2 और क्वेश्चन नंबर 3 का 3 वाला जो सम है वो आपको करना है। तो नेक्स्ट, नेक्स्ट जो चैप्टर है चैप्टर नंबर 2, उसका पॉलिनोमियल। पॉलिनोमियल में आपको क्या करना है, एग्जाम्पल नंबर 2 है उसको कर लेना है। और एक्सरसाइज 2.1 का क्वेश्चन नंबर 1 और एक्सरसाइज 2.2 का क्वेश्चन नंबर 1 का 3, 6 और क्वेश्चन नंबर 2 का 1 एंड 5 क्वेश्चन करना है। और चैप्टर 3 में देखते हैं, चैप्टर 3 में pair of linear equation in two variable, उसका एग्जाम्पल नंबर 11 एंड 13 करना है आपको। और एक्सरसाइज 3.1 का क्वेश्चन नंबर 2 और एक्सरसाइज 3.2 का क्वेश्चन नंबर 5 और एक्सरसाइज 3.3 का क्वेश्चन नंबर 2 और क्वेश्चन नंबर 3 का फोर्थ वाला सम आपको करना है। ये चैप्टर में सिर्फ यही जो क्वेश्चन है जो बहुत इंपॉर्टेंट है और एग्जाम में आए हुए हैं। 3 में और भी क्वेश्चन जो है 3.5 एक्सरसाइज का है, क्वेश्चन नंबर 2 का 1 एंड 2 और क्वेश्चन नंबर 4 का 3 एंड फोर्थ जो सम है वो आपको कर लेना है, बस इससे ज़्यादा आपको नहीं करना है। उसके बाद में हम लोग देखते हैं क्वाड्रेटिक इक्वेशन जो चैप्टर 4 है उसका एग्जाम्पल नंबर 15 आपको करना है। और इसका एक्सरसाइज 4.1 का क्वेश्चन नंबर 1 का 7 और 8 सम करना है और क्वेश्चन नंबर 2 का फोर्थ वाला जो सम है वो करना है। और 4.2 में क्वेश्चन नंबर 5 एंड 6 वाला क्वेश्चन। और इसमें एक्सरसाइज 4.3 में आपको क्या करना है, क्वेश्चन नंबर 3 का सेकेंड वाला सम और क्वेश्चंस जो है 5, 8, 9 और 10 करना है। और एक्सरसाइज 4.4 में क्वेश्चन 2 कर लो, बस ये चैप्टर के लिए इतना ही। और चैप्टर नंबर 5 में अर्थमेटिक प्रोग्रेशन, इसका ऑलमोस्ट सम है जो मैंने करा दिए हैं, आप इसकी प्लेलिस्ट भी आई बटन पे क्लिक करके देख सकते हो। एग्जाम्पल नंबर 6, इसका आपको क्या करना है, एग्जाम्पल 6, 9 और 16 करना है। और एग्जाम्पल, अ, एक्सरसाइज का कौन कौन सा क्वेश्चन करना है आपको, एक्सरसाइज 5.2 का क्वेश्चन नंबर 6, 11, 12 एंड 13 करना है। और क्वेश्चन 15, 16, 17, 18, ये सब मैंने जितने भी सम है मैंने ऑलरेडी क-, आपको कवर किया हुआ है, आप इसको जाके पूरा देख सकते हो। ये मोस्टली जो वर्ड्स वाले प्रॉब्लम है ये वही क्वेश्चन है, क्योंकि वर्ड वाले को जो क्वेश्चन होते हैं वो बहुत ही इंपॉर्टेंट होते हैं और बहुत ही ईजी भी होते हैं करने के लिए।
और एक्सरसाइज में सेम एक्सरसाइज 5.3 का क्वेश्चन नंबर 9, 10, 11, 15 वो करना है आपको। और 16, 17, 18, 19 ये भी जो वर्ड्स वाले प्रॉब्लम है बहुत ही ईजी है, लेकिन आपको ये करके ही जाना है एग्जाम में। चैप्टर 6 में ट्रायंगल्स में आपको थियरम करना है 6.1 और 6.2 ओनली स्टेटमेंट वाला जो है वो करना है कि आपको पता होना चाहिए इसमें क्या कैसे इसको प्रूव किया जाता है वो। और एग्जाम्पल कौन सा करना है आपको 3 7 8। और एक्सरसाइज 6.2 का क्वेश्चन नंबर 3 5 6 9 एंड 10 करना है। और एक्सरसाइज 6.3 का क्वेश्चन नंबर 4 6 8 9 10 और क्वेश्चन नंबर 11 13 15 16 कर लेना है। चैप्टर नंबर 7 में देखते हैं हमको कौन कौन सा क्वेश्चन करना है। कोऑर्डिनेट ज्योमेट्री चैप्टर है, एग्जाम्पल करना है 4 5 7 10 कर लेना है। एक्सरसाइज 7.1 का क्वेश्चन नंबर 5 और क्वेश्चन नंबर 6 का फर्स्ट सम करना है। और क्वेश्चन नंबर 6 क्वेश्चन कौन करना है, क्वेश्चन 7.1 में ही कौन कौन से क्वेश्चन करना है, 7 8 9 10। एंड एक्सरसाइज 7.2 का क्वेश्चन नंबर 3 5 6 7 और 8 क्वेश्चंस करना है आपको। उसके बाद में चैप्टर 8 में देखते हैं introduction to trigonometry. Trigonometry का जो चैप्टर है उसमें आपको एग्जाम्पल नंबर 5 है, 13 है, 15 करना है। और एक्सरसाइज 8.1 का क्वेश्चन 6 8 9 और 10 करना है। इसके आप लोग स्क्रीनशॉट लेते जाइए, जो जो इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है वो बाद में आके आप बाद में जाके आप उसको सॉल्व करिए। एक्सरसाइज 8.2 का क्वेश्चन नंबर 1 का जो फोर्थ वाला सम है और फिफ्थ वाला सम है वो कर लेना है। और क्वेश्चन नंबर जो 3 है वो भी करना है 8.2 में। उसके बाद एक्सरसाइज 8.4 का जो है क्वेश्चन नंबर 5 का 3, फिफ्थ और 6 7 8 9 ये सारे कर लेने हैं। जो सब क्वेश्चंस रहते हैं जिसके अंदर अंदर छोटे छोटे सम्स रहते हैं वो कर लेना है। बस इसमें आपको इत, बस इस, इसमें आपको इतना ही करना है। और देखते हैं चैप्टर नंबर 9 में एप्लीकेशन ऑफ ट्रिग्नोमेट्री, जो ट्रिग्नोमेट्री का चैप्टर है उसमें कौन कौन से सम देख करना है ये देख लेते हैं। एग्जाम्पल्स हैं 2 4 5 6, ये जो एग्जाम्पल्स है वो कर लेना है। और एक्सरसाइज 9.1 में क्वेश्चन नंबर 2 7 8 9 और 10 ये सारे सारे सम्स को कर लेना है। और क्वेश्चंस कौन सा है 11 12 13 15 ये भी सारे सम आपको कर लेना है एक्सरसाइज 9.1 का। अब देखते हैं चैप्टर 10 में आपको कौन सा कौन सा क्वेश्चन करना है। सर्कल जो बहुत ही इंपॉर्टेंट है, इसके भी आपको थियरम 10.1 और 10.2 कर लेना है। और एग्जाम्पल्स 2 3 8 ये एग्जाम्पल्स को आपको कर लेना है। और एक्सरसाइज 10.2 के क्वेश्चंस 4 5 8 9 भी कर लेना है। और क्वेश्चन नंबर 10 11 13 ये भी आपको, ये भी जो सम्स है वो बहुत ही इंपॉर्टेंट सम है, ये भी आपको कर लेना है। अब देखते हैं चैप्टर 11 में।
चैप्टर सॉरी ट्वेल्व में, इलेवन में तो इतने इंपॉर्टेंस नहीं है, तो ट्वेल्व देखते हैं। Area related to circle example three कर लेना है और एक्सरसाइज ट्वेल्व पॉइंट वन का क्वेश्चन नंबर फोर है वो कर लेना है। और एक्सरसाइज ट्वेल्व पॉइंट टू में question two three five six seven ये करना है। और क्वेश्चंस कौन से हैं, एट नाइन, और कौन से क्वेश्चन करना है, क्वेश्चन एट टेन और ट्वेल्व, ये भी क्वेश्चंस आपको कर लेना है। चैप्टर ट्वेल्व के बहुत ही इंपॉर्टेंट क्वेश्चंस है। तो इस तरीके से चैप्टर ट्वेल्व हो गया हमारा। अब चैप्टर थर्टीन देखते हैं, surface area and volume. Example कौन कौन सा करना है, two three four five six ये एग्जाम्पल करना है। और एक्सरसाइज थर्टीन पॉइंट वन एग्जाम्पल two three four five six कर लेना है। उसके बाद एक्सरसाइज थर्टीन पॉइंट वन का क्वेश्चन वन फोर फाइव नाइन का आपको सम करना है। एक्सरसाइज थर्टीन पॉइंट टू का क्वेश्चन टू थ्री फाइव सेवन ये कर लेना है। बस ये चैप्टर में आपको इतना ही करना है। और चैप्टर फोर्टीन में स्टैटिस्टिक्स में एक्सरसाइज फोर्टीन पॉइंट वन में question number three point five, question exercise fourteen point one में क्वेश्चन थ्री फाइव नाइन करना है। और एक्सरसाइज फोर्टीन पॉइंट टू में क्वेश्चन नंबर सिक्स करना है। और एक्सरसाइज फोर्टीन पॉइंट थ्री में कौन सा सम करना है आपको, टू थ्री फोर, बस ओनली इतना ही सम करना है, ज़्यादा क्वेश्चन करने का आपको ज़रूरत नहीं है इसमें। चैप्टर फिफ्टीन प्रोबेबिलिटी में एग्जाम्पल नाइन एंड थर्टीन करना है और एक्सरसाइज फिफ्टीन पॉइंट वन में क्वेश्चन फाइव नाइन एंड इलेवन करना है और क्वेश्चन ट्वेल्व में और क्वेश्चन ट्वेल्व फिफ्टीन सिक्सटीन कर लेना है। ये ये चैप्टर में भी बस आपको इतने ही सम करना है। तो गाइज आप लोग को सिर्फ इतने जो मैंने जो बहुत ही इंपॉर्टेंट जो क्वेश्चंस आपको प्रोवाइड किए हैं वो कर लेना है, तो एग्जाम में आपको बहुत अच्छे मार्क्स आएंगे। और मैं ये सब जितने भी मैंने सम बताए हैं इसको सॉल्यूशन भी मैं आपको बताने वाला हूँ। इससे गुड न्यूज़ और कुछ नहीं हो सकती कि मैं जितने भी जो मैंने बहुत इंपॉर्टेंट मार्क किए हुए हैं क्वेश्चन हैं वो आपको मैं ऑलरेडी सॉल्व करने वाला हूँ। तो नेक्स्ट सीरीज़ जो होगी इसके ही रिगार्डिंग होगी, जो इंपॉर्टेंट क्वेश्चन होते हैं, अभी एग्जाम आने वाले हैं तो आपको अच्छे मार्क्स लाने हैं, आप खुद भी ट्राई करिए और पूरे जितने भी सम मैंने दिए हैं उसको सॉल्व करिए। So thank you, thank you for watching.